दोस्तों आज हम पढ़ने वाले हैं ativyapan. तो ativyapan क्या होता है? ativyapan का मीनिंग होता है दो परमाणु कक्षक जब आपस में मिलते हैं तो यह क्रिया ativyapan कहलाती है। मतलब दो परमाणु कक्षकों का आपस में मिलना ativyapan कहलाता है। सबसे पहले हम परिभाषा देख लेते हैं ativyapan क्या है। तो दो परमाणुओं के कक्षकों के आपस में मिलने की क्रिया ativyapan कहलाती है। इस क्रिया में सहसंयोजक बंध का निर्माण होता है। ativyapan दो परमाणु के कक्षकों का आपस में मिलना ativyapan है और इस क्रिया में सहसंयोजक बंध का निर्माण होता है। ठीक है, ओके। यह तीन प्रकार का होता है, एस एस ativyapan, एस पी ativyapan और पी पी ativyapan। ativyapan तीन प्रकार का होता है, एस एस ativyapan, एस पी ativyapan और पी पी ativyapan। आपको नोट्स अगर चाहिए तो कांटेक्ट कर लेना, ठीक है, नोट्स के लिए कांटेक्ट कर लेना, लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा या आप वहां से डाउनलोड कर सकते हैं। तो एस एस ativyapan, एस एस ativyapan क्या है? जब एक परमाणु का एस कक्षक और दूसरे परमाणु का एस कक्षक आपस में मिलता है तो यह क्रिया एस एस ativyapan कहलाती है। देखो, दो परमाणु कक्षक हैं, पहला परमाणु कक्षक है उसका कौन सा कक्षक है? एस कक्षक। दूसरा परमाणु कक्षक है उसका भी एस कक्षक है। जब ये आपस में मिलेगा तो एस एस ativyapan कहलाता है। यह अक्षीय होता है, सामने से होता है, इसमें सिग्मा बंध बनता है। क्या बनता है? सिग्मा बंध बनता है। एग्जाम्पल जैसे एच टू, देखो एग्जाम्पल क्या है, एच टू। समझ लेते हैं एच टू का क्यों लिया। देखो जो हाइड्रोजन है उसका इलेक्ट्रॉनिक विन्यास वन एस वन होता है, उसका इलेक्ट्रॉनिक विन्यास कितना होता है? वन एस वन होता है। तो वन एस वन होता है। अगर हम हाइड्रोजन की बात करें तो एच टू की बात करें तो एच एच, इसका भी एस कक्षक होगा तो इसका भी एस कक्षक होगा। तो एक परमाणु का एस कक्षक दूसरे परमाणु का एस कक्षक से जब अतिव्यापित होगा, अतिव्यापित मतलब ओवरलैप होना, अतिव्यापित मतलब होता है ओवरलैप होना, मतलब एक दूसरे का, जैसे मैं कहूँ एक ये सर्किल है, अगर मैं इस सर्किल पे दूसरा सर्किल बना दूँ तो ये जो एक हिस्सा है जो मैं इसको डार्क कर रहा हूँ ये क्या है? अतिव्यापित हिस्सा, या हम कह सकते हैं कि इतना हिस्सा ओवरलैप हुआ है। ठीक है, तो इसमें एक एस कक्षक है, दूसरे परमाणु का भी एस कक्षक है, जब ये मिलेगा तो क्या होगा? अतिव्यापित होगा, मतलब एक परमाणु का एस कक्षक दूसरे परमाणु के एस कक्षक के साथ ओवरलैप होगा और जो जितना भाग ओवरलैप होगा, ठीक है, ये आपको रेड भाग दिख रहा है ना, ये अतिव्यापित हिस्सा या कह सकते हैं अतिव्यापित हिस्सा। फिर इसके बाद इसमें दो नाभिक होंगे, तो ये दो नाभिक आपको दिख ही रहे हैं, ठीक है। इसमें जो बंध बनता है वो सिग्मा होता है। कौन सा होता है? सिग्मा। एच टू है, आप जानते हैं जो सिंगल बॉन्ड होता है वो क्या होता है? सिग्मा, ठीक है, सिंगल बॉन्ड मतलब सिग्मा। दूसरा होता है एसपी ativyapan. एसपी ativyapan में क्या होता है कि जब एक परमाणु का एस कक्षक और दूसरे परमाणु का पी कक्षक, एक परमाणु एस कक्षक और दूसरा परमाणु पी कक्षक आपस में मिलता है तो यह एसपी ativyapan कहलाता है। कौन सा? एसपी ativyapan कहलाता है। यह ativyapan अक्षीय होता है, ठीक है, अक्षीय मतलब सामने से, ओके। इसमें सिग्मा बंध बनता है जैसे एस सी एल। चूंकि हम जानते हैं S C L, S C L के बीच में एक बंध है, सिंगल बंध है, सिंगल बंध में एक सिग्मा होता है। आपको ने पढ़ा होगा पिछली कक्षा में कि अगर सिंगल बंध है तो सिग्मा, डबल बंध है तो सिग्मा और एक पाई, और ट्रिपल बॉन्ड है तो एक सिग्मा दो पाई। जो सिग्मा बंध होता है वो मजबूत होता है, पाई बंध इसकी अपेक्षा कम मजबूत होता है या कमजोर होता है। जैसे एग्जाम्पल है एस सी एल। तो दोस्तों जो एच है इसका इलेक्ट्रॉनिक विन्यास वन एस वन, ठीक है, और जो सी एल है इसका इलेक्ट्रॉनिक विन्यास one S two, two S two, two P six, three S two, three P five. मतलब इसका लास्ट कक्षक कौन है? पी उपकोष है। पी में मतलब पी एक्स, पी वाई और पी जेड, ठीक है। तो ये पी, पी कक्षक है, पी उपकोष में पी कक्षक ही होगा, ठीक है। तो हाइड्रोजन का कौन सा कक्षक है? एस कक्षक। और क्लोरीन का कौन सा कक्षक है? पी कक्षक। एक एग्जांपल ले लेते हैं। देखिए आपके डायग्राम दिख रहे हैं, यहाँ पे एक का एस कक्षक है और दूसरे का पी कक्षक है। कंबाइन होंगे, अक्षीय ativyapan होंगे, मतलब एक दूसरे पर ओवरलैप होंगे, तो कुछ हिस्सा इस पर चला जाएगा, तो ये, ये क्या है? अतिव्यापित हिस्सा, ये क्या है? अतिव्यापित, और फिर कुछ ऐसा बन जाएगा, ठीक है। तो, अ, डायग्राम के थ्रू आप समझ सकते हैं कि जो एक हाइड्रोजन है उसका एस कक्षक है, जो क्लोरीन है उसका पी कक्षक है, ओवरलैप हुआ और ये बन गया, फिर ऐसा फॉर्म हो जाएगा, ठीक है। पीपी ativyapan. पीपी ativyapan क्या है कि जब दो परमाणु कक्षक होते हैं, पहले परमाणु कक्षक का भी पी कक्षक और दूसरे परमाणु कक्षक का भी पी कक्षक आपस में संयुक्त होगा, तो उसे हम बोलते हैं पीपी ativyapan. अब जो पीपी ativyapan है यह दो प्रकार का होता है। देखो इसमें सिग्मा भी बन रहे हैं और पाई भी बन रहे हैं, मतलब हम कह सकते हैं कि जो पीपी ativyapan है वो दो प्रकार का होगा, जिसमें सिग्मा भी बनेंगे बंध और पाई बनेंगे। यह ativyapan अक्षीय एवं निरक्षीय होता है, समाक्ष, ठीक है, और पार्श्ववर्ती बोलते हैं या अक्षीय या निरक्षीय भी बोल सकते हैं। जैसे एग्जाम्पल लिया हमने सी एल टू और ओ टू का, तो देखो सी एल टू है जैसे एक क्लोरीन परमाणु और दूसरा क्लोरीन परमाणु, इसके बाहरी कोश में सात इलेक्ट्रॉन, तो हमने सात बना दी, इसके बाहरी कोश में भी सात इलेक्ट्रॉन, सात, एक इलेक्ट्रॉन की कमी है इसलिए यह एक इलेक्ट्रॉन साझा करेगा, जिसके कारण यह अपना अष्टक पूर्ण कर लेगा। तो इसे यहाँ से इसने एक एक इलेक्ट्रॉन साझा किया और दोनों ने अपना अष्टक पूर्ण कर लिया। वहीं अगर हम O2 की बात करें तो O2 के बाहरी कोश में छः इलेक्ट्रॉन और इसको कितने इलेक्ट्रॉन चाहिए अष्टक पूर्ण करने के लिए, दो इलेक्ट्रॉन। तो यह दो इलेक्ट्रॉन का साझा करेगा, साझा करके अपना अष्टक पूर्ण करेगा। तो हम कह सकते हैं कि जो O2 है, O2 में डबल बॉन्ड होता है और Cl2 इसमें सिंगल बॉन्ड होता है। तो जो सिंगल बॉन्ड है ये हमेशा सिग्मा होगा और इसमें एक सिग्मा और एक पाई होगा, एक सिग्मा और एक पाई होगा। देखिए हम एक एग्जाम्पल के द्वारा समझते हैं कि यह ativyapan दो प्रकार का होता है, एक समाक्ष अक्षीय और एक पार्श्ववर्ती या निरक्षीय। तो पीपी ativyapan, पीपी अक्षीय ativyapan, तो इसमें क्या होता है, जब एक परमाणु का पी कक्षक दूसरे परमाणु के पी कक्षक से, जब एक परमाणु का पी कक्षक दूसरे परमाणु के पी कक्षक के साथ हेड से मिलता है या सिरे से मिलता है, तो इंग्लिश में हेड या फिर हिंदी में आप कह सकते हैं सिरे से मिलता है, तो यह क्रिया पीपी अक्षीय ativyapan कहलाती है या पीपी समाक्ष ativyapan कहलाता है। देखिए आप डायग्राम के थ्रू देख सकते हैं, जैसे आपने पढ़ा था पी कक्षक तीन प्रकार के होते हैं, पी कोश तीन प्रकार के होते हैं, P X P Y P Z. तो यहाँ पे एक पी कक्षक है, ठीक है, एक परमाणु का दूसरे परमाणु का भी पी कक्षक है। मान के चलो ये सी एल का पी कक्षक है और ये भी सी एल का पी कक्षक है, ठीक है। तो जो लोब्स दिख रहे हैं ना, ये होते हैं हेड, क्या होते हैं, हेड। तो ये हेड से मिलेगा, तो कुछ ऐसा आपको डायग्राम देखेगा। यहाँ पे जो बंध बनेगा वो कौन सा बनेगा, सिग्मा बंध, ठीक है। वहीं बात कर लें पीपी निरक्षीय ativyapan की, तो पीपी निरक्षीय ativyapan में यह ativyapan, एक मिनट, अरे हाँ, जब एक परमाणु का पी कक्षक और दूसरे परमाणु के पी कक्षक के साथ साइड से मिलता है या कह सकते हैं पास रूप से मिलता है, जब एक परमाणु के पी कक्षक दूसरे के साथ, दूसरे परमाणु के साथ या दूसरे परमाणु के पी कक्षक के साथ साइड से मिलता है, साइड या फिर हिंदी में कहेंगे पार्श्व रूप से मिलता है, तो यह क्रिया पीपी पार्श्ववर्ती ativyapan कहलाती है। जैसे O2, जैसे O2।
जैसे O2, तो O2 आपको मैंने बताया कि इसमें डबल बॉन्ड बनता है, एक सिग्मा होता है और एक पाई होता है। तो यहाँ पे साइड से मिलेगा, ए हेड होते हैं, ए लोब्स होते हैं, इनको हम हेड बोलते हैं, ठीक है। तो ये साइड से मिलेगा तो यहाँ पे पी पी ओवरलैप होगा और यहाँ पे जो बंध बनेगा वो पाई बंध होगा। कौन सा बंध होगा? पाई बंध, ठीक है। दोस्तों आज के लिए इतना ही। अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दें, शेयर कर दें और सब्सक्राइब ज़रूर कर लें ताकि आपके पास लेटेस्ट अपडेट आ सके। अगर आपको इस रिलेटेड कोई सा भी डाउट आता है तो आप मुझसे कांटेक्ट कर सकते हैं या फिर आप कमेंट बॉक्स में हमारे साथ अपना डाउट शेयर कर सकते हैं। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही, कल मिलेंगे।